Rose tree दो चार और
दोस्तों, हमने पहले भी जाना था कि कई बार जो पानी है वो कम पड़ जाता है, कई जगहों पर पानी जो है उसकी कमी पड़ जाती है। तो भला पानी कम क्यों? Why less water? आइए एक बार फिर से देखते हैं कि पानी कम क्यों पड़ जाता है। सबसे पहले देखिए तस्वीर में हर जगह बराबर पानी ना पहुंचने की वजह से पानी कम पड़ जाता है। एक और तस्वीर थी एक जगह की जहां पर पानी जो है वो कुछ ही समय के लिए आता था और सिर्फ एक घंटे के लिए आता और बाकी टाइम नहीं आता। वहीं दूसरी बिल्डिंग में उसी के पास की एक बिल्डिंग थी जहां पर पानी जो है वहाँ पानी हर वक्त आता। तो अगर पानी जो है बराबर टाइम के लिए बराबर जगहों पर आए तो पानी की कमी नहीं पड़े, लेकिन जो पानी है उसका जो बंटवारा है यानी कि जो पानी है वो बराबरी से सबके पास नहीं पहुंचता, जिस वजह से एक जगह पर तो ज़्यादा पानी पहुंचता है और दूसरी जगह पर कम, और एक जगह पर पानी की कमी पड़ जाती है। और क्या वजह है जिस वजह से पानी कम पड़ जाता है? और वजह है बारिश ना होने की वजह से। कई बार बारिश जो है वो लंबे समय के लिए नहीं हो पाती, जिस वजह से पानी जो है वो कम पड़ जाता है। तालाब में, झील में, नदियों में पानी की जो मात्रा है, पानी जो है वो कम हो जाता है। या फिर कई झील और तालाब तो जो कि बारिश के पानी से ही बनते हैं वो बिल्कुल ही सूख जाते हैं। क्या आपने भी अपने आसपास ऐसा कहीं देखा है कि झील और तालाब जो है वो सूख गए हों क्योंकि बारिश ना हुई हो? उसके अलावा और क्या कारण है जिस वजह से पानी कम पड़ जाता है? उसके अलावा कारण है अलग जगह होने की वजह से। कई बार कोई जगह ही ऐसी होती है जहाँ पे पानी होता ही कम है, जैसे कि रेगिस्तान। जो रेगिस्तान होता है, जैसे हमारे देश में भारत में है राजस्थान, वहाँ पे हमारे हमारे पास रेगिस्तान है। वहाँ की जो मिट्टी होती है और वो जो है वो पानी नहीं सोख पाती, जिस वजह से पानी जो है वो अंडरग्राउंड नहीं बन पाता, यानी ज़मीन के नीचे का जो पानी है वो नहीं बन पाता, और साथ ही वहाँ बारिश भी बहुत कम होती है। तो कई जगह ही ऐसी होती है जहाँ पर पानी कम होता है। उसके अलावा क्या कारण है? उसके अलावा पानी की बर्बादी की वजह से भी पानी कम पड़ जाता है। कई बार पानी होता है, पूरी तरीके से हर जगह मौजूद हो, तब भी वहाँ पानी कम पड़ जाता है, क्योंकि हम उसको अच्छे से यूज़ नहीं करते, हम उसे बहुत ज़्यादा वेस्ट कर देते हैं। देखिए तस्वीर में किस तरीके से हम, एक बच्चा जो है वो ब्रश कर रहा है और पानी जो है वो चला हुआ है, जबकि पानी की ज़रूरत उस वक्त पर नहीं है और पानी बहुत दुखी है कि उसे वेस्ट करा जा रहा है, जबकि उस टाइम पे पानी बंद किया जा सकता था। तो ऐसे ही हम रोज़ छोटी छोटी चीज़ों में बहुत पानी वेस्ट कर देते हैं। तो ये कारण हमने जाने जिन वजह से पानी जो है वो कम पड़ जाता है। क्या इसके अलावा भी कोई कारण है जिस वजह से पानी कम पड़ जाता है?
सोचिए दोस्तों, हमारे पास तो पानी है शायद, हमारे पास पानी पहुँच रहा है, हम ऐसी जगह पर रहते हैं जहाँ पर पानी जो है वो मिल रहा है, लेकिन अगर हम रेगिस्तान में रह रहे होते और वहाँ हमें पानी नहीं मिल पाता तो हम क्या करते? आइए ऐसी ही एक कहानी जानते हैं। ये कहानी है माधो की कहानी, यानी माधो स्टोरी। ये जो चित्र है ये लिया, लिया गया है आपकी एनसीईआरटी की पुस्तक आसपास कक्षा तीसरी की, उसके पार्ट बीस से। तो जो माधो का गांव है ना, वो है राजस्थान में, और वहाँ पर पानी की अक्सर कमी ही रहती है और गर्मियों में तो बिल्कुल ही पानी मिलना मुश्किल हो जाता है और माधो और उसके परिवार को पानी पाने के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ती है। अब देखिए, जैसे माधो जो है वो ये रहा, तस्वीर में देख पा रहे हैं, ये रहा माधो। तो माधो जो है वो अपनी मम्मी और अपनी बहन के साथ गांव से बहुत दूर, कई किलोमीटर दूर पैदल चलकर रेगिस्तान में आया है इस जगह पर जहाँ पर है एक छोटा सा तालाब, जहाँ से गांव के सभी लोग पानी भरने आते हैं। तो यहाँ पर माधो भी आया है पानी भरने अपनी मम्मी और अपनी बहन के साथ। तो ये रही वो जगह जहाँ से वो पानी भरेंगे। तो ये लोग सारे यहाँ से पानी भरेंगे। उसके अलावा कई बार जब पानी बहुत ही कम होता है तो ट्रेन से भी पानी पहुंचाया जाता है, जैसे कि गर्मियों में ट्रेन के ज़रिए पानी पहुंचाया जाता है। तो माधव के जो पापा हैं वो ऊँट की सवारी करके ट्रेन के पास जाते हैं, रेलवे स्टेशन के पास जाते हैं और वहाँ से पानी भर कर लाते हैं। सोचिए दोस्तों, वहाँ कितनी तकलीफ़ होती होगी, पानी जो है कितना कम है, इतने किलोमीटर दूर चल के जाते हैं लोग पानी भरने के लिए, उनके पैर में गर्मी में छाले भी पड़ जाते हैं इतनी गर्मी में पैदल चलने की वजह से। क्या आपने भी किसी से जाना है कभी कि रेगिस्तान में पानी पाना कितना मुश्किल हो जाता है, जहाँ पर पानी की अक्सर बहुत कमी पड़ जाती है? या आपने कहीं सुना हो कि किसी गांव में पानी की बहुत कमी पड़ती हो तो दूर जाकर पानी लेकर आना पड़ता है? क्या आप जानते हैं माधो के परिवार को दो तरीकों से तो पानी मिलता है, या तो इस तालाब से कई किलोमीटर दूर जाकर या फिर रेल से पानी आता है। लेकिन जब बारिश आती है तो माधो के जो गांव के कुछ लोग हैं वो एक और चीज़ के ज़रिए पानी इकट्ठा करते हैं बारिश का। आइए देखते हैं कि माधो के गांव के लोग बारिश का पानी किस तरीके से इकट्ठा करते हैं। देखिए, माधो के जो परिवार के लोग हैं वो इस तरीके से पानी इकट्ठा करते हैं। ये जो तस्वीर में है ये है एक टांका। टांका इस तकनीक को बोलते हैं जो बहुत बहुत साल पुरानी है, जिसकी मदद से बारिश का पानी जो है वो इकट्ठा किया जाता है। आइए देखते हैं आखिर टांका जो है वो काम कैसे करता है। ये जो घर का आंगन है, यहाँ पर अंदर की तरफ यहाँ से गड्ढा कर कर जो है एक गड्ढा बनाया जाता है ज़मीन के नीचे और उसे इस ढक्कन से ढक दिया जाता है।
और क्या होता है तो ये जो ज़मीन के नीचे गड्ढा बना वो होता है टांका। आँगन के नीचे जो है वो टांका बनता है। और ये जो छत होती है ना इनकी, ये छत थोड़ी सी ढलान में बनाई जाती है, इस तरफ से ऊँची और इस तरफ से नीची। तो सारा पानी जब बारिश का पड़ता है तो वो इकट्ठा होकर इस तरफ आ जाता है और सारी ढलान इस तरफ होती है और पानी इस नाली की तरफ आ जाता है। ये नाली जो है ये इस टांके से जुड़ी होती है, कनेक्टेड होती है। और इस नाली के ऊपर यहाँ पर लगा दिया जाती है एक जाली, जिसे नेट होती है, छलनी होती है हमारी, वो लगा दी जाती है इस नाली के ऊपर। तो सारा पानी इकट्ठा होकर यहाँ आता है और छलनी से छन कर नीचे चला जाता है टांके के अंदर। तो पानी जो है वो साफ साफ भी हो जाता है, जो बारिश का पानी होता है वो। और इसके ज़रिए टांके के अंदर पानी जो है वो इकट्ठा हो जाता है। और जब भी ज़रूरत पड़ती है लोग ये ढक्कन खोल कर पानी जो है वो उससे ले लेते हैं। क्योंकि टांके का पानी साफ़ होता है तो इसे पीने के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। तो दोस्तों हमने देखा कि ये बहुत ही पुरानी तकनीक है जिसके जिसको राजस्थान के लोग जो है वो इस्तेमाल करते हैं बारिश का पानी इकट्ठा करने के लिए। इसके अलावा राजस्थान में कुंड भी बनाए जाते हैं जिसकी वजह से बारिश का पानी जो है वो इकट्ठा किया जाता है। आइए अब मैं आपको दिखाती हूँ मेरे गांव में इस्तेमाल होने वाली तकनीक जिसकी मदद से बारिश का पानी इकट्ठा किया जाता है। ये है मेरे गांव की तस्वीर, ये है मेरे गांव का जोहड़। जोहड़ जो होता है उसे पोखर भी कहते हैं और english में हम उसे कहते हैं परलोकेशन पॉन्ड। तो जोहड़ जो है वो हम ज़मीन में गड्ढा कर कर बड़ा सा गड्ढा बनाते हैं और जब बारिश पड़ती है तो उस गड्ढे में पानी इकट्ठा होता है। और ये पानी जो है अक्सर इसको नीचे के नीचे से गड्ढे करके इसको कई बार कुएँ से भी जोड़ा जाता है ताकि कुएँ में भी पानी जो है वो पहुँच जाए, लेकिन कई बार नहीं भी जोड़ा जाता और सीधा जोहड़ का जो पानी है वो इस्तेमाल किया जाता है अलग-अलग काम के लिए। क्या आपने कभी किसी गांव में देखा है कि ऐसे एक छोटा सा छोटी सी जगह हो जहां पानी इकट्ठा हुआ हो और उसमें गाय भैंस जो है वो नहा रहे हों या फिर लोग कपड़े धो रहे हों, तो वो जोहड़ ही होता है। यहाँ पर भी लोग जो है अपनी गाय भैंस को नहलाने आते हैं, कपड़े धोने आते हैं। तो ये है हमारा जोहड़ या पोखर भी इसे बोलते हैं। ये हरियाणा में इसको जोहड़ बोलते हैं ज़्यादातर। हरियाणा, राजस्थान, यूपी, गुजरात, यहाँ पर अक्सर इस तरीके के जोहड़ बनाए जाते हैं, पोखर बनाए जाते हैं और बारिश का पानी जो है वो इकट्ठा किया जाता है। ये भी कई साल पुरानी तकनीक है। क्या आप जोहड़ पोखर, जोहड़ या पोखर या फिर जो हमने टाँका देखा इसके अलावा कोई ऐसी पुरानी तकनीक जानते हैं जिसकी मदद से बारिश का पानी जो है वो इकट्ठा किया जाता हो? क्या कभी आपने बारिश का पानी इकट्ठा किया है? कई लोग तो अपनी छतों पर बारिश का पानी जो है वो इकट्ठा करते हैं। क्या आप इन सारे तरीकों के अलावा कोई और तरीका जानते हैं बारिश का पानी इकट्ठा करने का? ज़रूर पूछना अपने बड़ों से कि आखिर बारिश का पानी किस तरीके से इकट्ठा किया जा सकता है। और अपने दोस्तों से भी पता करना कि क्या उनकी जगह की कोई ख़ास तकनीक है जिसकी मदद से बारिश का पानी इकट्ठा किया जा सकता है।